Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं शमा। सभी को पता है कि हम अपने Hair और Skin को लेके कितने कॉन्शियस होते हैं। अपनी Hair और Skin की ब्यूटी को हम मेंटेन करने के लिए बहुत कुछ करते हैं। यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि ब्यूटी से मेरा मतलब बिल्कुल ये नहीं कि आपका स्किन का कलर क्या है। ब्यूटी मतलब वो नहीं होता है। ब्यूटी मतलब आपकी स्किन अंदर से कितनी ज़्यादा क्लीन है, क्लियर है। अगर आपकी स्किन अंदर से रिपेयर होती है तो बाहर से आपकी स्किन ग्लो करती है, शाइनी होती है और स्पॉटलेस होती है। तो मेरा ब्यूटी से मतलब वही है। लेकिन स्किन और Hair दोनों को आ, ब्यूटी को मेंटेन करने के चक्कर में ना हम बहुत सारे Chemical को यूज़ करते हैं। जैसे अब अगर Hair प्रॉब्लम की मैं बात करूँ तो सैलून में जाकर अक्सर हम प्रोटीन ट्रीटमेंट लेते हैं, इसमें कैराटीन ट्रीटमेंट होता है। तो उसमें क्या होता है, जो प्रोडक्ट्स हम यूज़ करते हैं उसमें बहुत सारा Chemical होता है, पैराबेन होता है, अल्कोहल होता है, जिससे हमारे बाल ड्राई हो जाते हैं, बाल हार्ड हो जाते हैं और बाल तेज़ी से झड़ने लगते हैं। इस इसके अलावा लॉन्ग टाइम तक अगर इन प्रोडक्ट्स को हम यूज़ करते हैं तो इसका असर स्किन पर भी दिखाई देता है। ये प्रोडक्ट्स हम आग स्किन कैंसर के रिस्क को बढ़ाते हैं, साथ ही साथ प्रीमेच्योर स्किन एजिंग को भी बढ़ा देते हैं। तो इस तरह के प्रोडक्ट्स यूज़ करने से हमारे Hair और स्किन दोनों पर ही बहुत बुरा असर पड़ता है। तो आप भी अगर अपनी स्किन और Hair पर इस तरह के केमिकल्स के प्रोडक्ट लगा लगा के उनको हार्म कर चुके हैं तो डोंट वरी, आज एक सोल्यूशन दे रही हूँ जो 100% नेचुरल है।
तो अगर बात करूँ आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन के लिए ना, तो नेचर के पास सभी चीज़ों की प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ naturesure aloevera leaf powder, जो 100% ऑर्गेनिक ओरिजिनल एलोवेरा के लीफ से बना हुआ है। देखिए मार्केट में बहुत सारे एलोवेरा लीफ पाउडर आपको मिल जाएंगे, लेकिन आपको जो चाहिए कि Chemical फ्री वाले आपको प्रोडक्ट्स चाहिए तो आपको नहीं पता है कि इसमें कितना Chemical है। लेकिन ये जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसमें आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा और ये भारत सरकार द्वारा सर्टिफाई है कि ये 100% ओरिजिनल एलोवेरा लीफ पाउडर है। यहाँ पे मेंशन है सब कुछ, आप देख सकते हैं। आपको हर बॉक्स के अंदर इस तरह का एक सर्टिफिकेट मिलेगा। इसलिए अगर ओरिजिनल आपको बिना Chemical वाला aloevera leaf powder use करना है तो मैं इसको सजेस्ट करूँगी। इसमें बॉक्स में आपको आ, इसके साथ ही रोज़ वाटर मिल जाएगा जिसको मिक्स करके आप यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ इसमें एक स्पून मिला है मुझे और एक ब्रश मिला है जिससे आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। अब आपको भी पता है कि एलोवेरा एक ऐसा मेडिसिनल प्लांट है ना जो सभी के घरों में मिल जाता है और सालों से ये आयुर्वेदा में इसका थेरेपी के तरह से यूज़ किया जाता है। इसको आप स्किन पर और Hair पे दोनों पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम में और Hair प्रॉब्लम में ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। यहाँ पे इसमें मुझे जो रोज़ वाटर मिला था उसी से मैंने इसका पेस्ट बनाया हुआ है। अब स्किन में आपके बहुत तरह के दाग धब्बे हैं या फिर आपकी स्किन ग्लो नहीं कर रही है तो आप इस पेस्ट का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके Hair में किसी तरह का इन्फेक्शन है, डैंड्रफ है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो आप इसको मेहंदी में मिला के यूज़ कर सकते हैं या डायरेक्टली आप इसको लेप बनाकर इसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने थोड़ी देर तक इसको अपने स्किन पे रखा था और इसको वॉश कर लिया है। तो इस तरह से आप इसका स्किन और हेयर दोनों पे ही यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा पाउडर में ना स्किन हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, इसमें विटामिन सी का सोर्स होता है जो आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है। इसके अलावा इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपके डैंड्रफ पे वर्क करती है, आपके बालों को नरिशमेंट देती है और उसको ग्रोथ देने में हेल्प करती है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है और बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम जैसे acne, eczema, sunburn, dry skin जैसी कॉमन प्रॉब्लम पे भी ये बहुत अच्छा वर्क करती है। तो अगर Chemical वाले प्रोडक्ट लगा लगा कर स्किन और हेयर को डैमेज कर चुके हैं तो 100% नेचुरल प्रोडक्ट को यूज़ करना चाहते हैं तो ये aloe vera leaf powder naturesure का यूज़ करके देखिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.